हेलो गाइस, मैं हूं सनी और आप देख रहे हैं Hardware Mana. आज हम लोग रिव्यू करने वाले हैं एक ऐसे mouse का जो मेरे ख्याल से आज की मार्केट में सबसे बेस्ट gaming mouse डील्स में से एक है। ये है VGN का Dragonfly F1, actually the F1 series. इसके चार वेरिएंट्स अवेलेबल हैं। इंडिया में जो अवेलेबल है वो है VGN का dragonfly F1, लेकिन जो हमारे पास स्पेसिफिकली वर्जन है that's the f1 moba. चारों वेरिएंट्स में ऑलमोस्ट आपको सेम ही फीचर्स मिलते हैं, सब में सेम सेंसर है, सबकी बॉडी शेप सेम है, स्विचेस ऑलमोस्ट सेम है, वेट ऑलमोस्ट सेम है। जो मेन डिफरेंसेस आते हैं वो है एक्चुअली बैटरी कैपेसिटी पे। आ, जो स्विचेस है एक वर्जन में थोड़ा सा अलग आता है, एंड मेनली जो एक्चुअली इसका माइक्रो कंट्रोलर यूज़ हुआ है जो आपकी बेसिकली थोड़ी लेटेंसी वगैरह पे इफेक्ट डालने वाला है। अगर आप चाहे सस्ता वाला वर्जन भी खरीदते हैं ना, 99% I am sure कि आपको परफॉर्मेंस से कोई कंप्लेन नहीं होने वाली। लेकिन जैसे मैं हमेशा कहता हूँ, shape and size is more important than the actual sensor performance. तो काफ़ी कुछ है डिस्कस करने के लिए, लेकिन सबसे पहले मैं thank you बोलना चाहता हूँ मिस्टर अभिजीत, जिन्होंने एक्चुअली mouse भेजा है एंड उन्होंने ये डामोशार्क एम थ्री एस भी भेजा है जिसका मैं बाद में रिव्यू करने वाला हूँ। इंटरनेशनली इसका जो प्राइस है I think वो थर्टी फाइव डॉलर से लेके fifty six fifty seven dollars तक है। इंडिया में जो वेरिएंट अवेलेबल है, यानी जो सबसे basic F one version available है, f1s वर्जन, तो उसका जो प्राइस है वो है approximately thirty six hundred thirty seven hundred rupees I think. ये न्यू, नियो मैक्रो पे अवेलेबल है। इसकी अवेलेबिलिटी इतनी ज़्यादा हाई नहीं होने वाली। जैसे फॉर एग्जांपल जी प्रो है, ये आपको लाइक आराम से मतलब ठेले में भी मिल जाएगा, कहीं पे आपको दर्जन के भाव से मिल जाएगा। Cooler Master M M seven twelve easily मिल जाता है आपको। ये डामोशार्क जैसे mouse या फिर ये जो VGN जैसी कंपनीज है ना, because these are from Chinese companies, generally इनका कोई मार्केटिंग डिपार्टमेंट नहीं होता, कोई जाना uh, यहाँ पे कह लो आप पीआर डिपार्टमेंट वगैरह नहीं होता, या फिर इनके जो डिस्ट्रीब्यूटरशिप है ना, ये छोटी छोटी कंपनीज या ऑनलाइन रिटेलर्स ही करते हैं। तो इसकी वजह से जो अवेलेबिलिटी है ना, that will be affected the most. तो अगर आपको बाय करना है तो थोड़ा सा आपको शायद वेट वगैरह करना पड़े, लेकिन आप इंपोर्ट हमेशा कर सकते हैं, आपको थोड़ा सा कस्टम जरूर पे करना पड़ेगा। तो शेप एंड साइज के बारे में बात करने से पहले मैं थोड़ा सा बताना चाहता हूँ ये जो पीछे सिचुएशन चल रही है उसके बारे में। So this is not my mouse, ये एक मॉडिफाइड mouse है, ये स्टॉक mouse नहीं है। आपको एक्चुअल में जो रिटेल वर्जन है उसमें ये फीट वगैरह नहीं मिलने वाले, लेकिन आपको अब एक्चुअली पैक में जो फीट मिलते हैं those are decent, not the best, लेकिन काम चलाने के लिए काफ़ी होगा। तो टेक्निकली मैं फीट का रिव्यू इस वीडियो में नहीं इंक्लूड कर रहा। शेप एंड साइज़ की बात करते हैं। This is a medium size mouse, लेकिन मीडियम साइज़ होने के बावजूद भी ये थोड़े छोटे साइज़ में मैं इसको कंसिडर करूँगा। फॉर एग्जांपल ये जी प्रो एक्स है, ठीक है, ये इसको मैं मीडियम साइज़ कहता हूँ, एक टिपिकल मीडियम साइज़ mouse. ये उससे थोड़ा छोटा है, ठीक है। उस मामले में ये अगर आपके हाथ लेट्स से 18 सेंटीमीटर या 18.5 सेंटीमीटर के आसपास है ना, that will be the ideal spot for this kind of mouse. अगर मैं डामोशार्क एम थ्री एस से कंपेयर करूँ तो ये दोनों सेम ही साइज़ के अवेलेबल है, यानी आप इसको कह सकते हैं ना small medium size. For example मेरे हाथों का साइज़ है नाइनटीन बाई टेन सेंटीमीटर्स का, एंड ये मेरे लिए जनरली अच्छा फिट हो जाता है, लेकिन जिस तरीके की ग्रिप मैं यूज़ करता हूँ उसके लिए मतलब आप कह लो कि मेरे लिए लगा लीजिए आधा सेंटीमीटर ये थोड़ा सा छोटा है। तो अगर हम लोग थोड़ा ग्रिप स्टाइल्स की बात करें ये बेसिकली बना हुआ है क्लॉ ग्रिप के लिए, ठीक है। क्लॉ ग्रिप और पाम ग्रिप आप कह सकते हैं मेनली बना हुआ है। फिंगर टिप ग्रिप भी आप इसको ईजिली कर सकते हैं अगर आपके हाथों का साइज़ थोड़ा सा बड़े बड़ा हो। अगर आप लोग 18 सेंटीमीटर के हाथों के आसपास की बात करें, क्लॉ ग्रिप ईजिली हो जाएगा बिना किसी प्रॉब्लम के। फॉर एग्जाम्पल मैं जो ग्रिप यूज़ करता हूँ थोड़ी रिलैक्स क्लॉ टाइप की, उसमें क्या ये फिट तो हो जाता है, लेकिन वो जो सपोर्ट चाहिए ना इस एरिया से, जैसे ये जो mouse प्रोवाइड करता है, जैसे डामोशाक प्रोवाइड करता है, वैसा सपोर्ट आपको यहाँ पे इस एरिया में नहीं मिलने वाला। तो ये थोड़ा सा मतलब आप लगा लीजिए जी प्रो जैसी कॉपी आप कह सकते हैं, या फिर वाइपर मिनी की भी थोड़ी बहुत ऐसी शेप होती है, या जो ओरिजिनल वाइपर जो थोड़ी ज़्यादा स्लोपिंग है उनसे थोड़ा सा ज़्यादा सपोर्ट है, लेकिन आप कह सकते हैं सिमिलैरिटीज़ वहाँ पे ज़रूर है। फॉर एग्जाम्पल ये जो एम एम सेवन ट्वेल्व है, ये उससे भी छोटा है, लेकिन ऐसे आप देख रहे हैं ये वाला जो एरिया है वहाँ पे आपको ज़्यादा सपोर्ट मिलता है compare to this area. Palm grip के लिए छोटे हाथों के लिए ईजिली सपोर्ट करेगा, एंड लास्ट में फिंगर टिप ग्रिप के लिए भी जैसे मैंने बताया काफ़ी अच्छा हो सकता है अगर आपके हाथ को अगर आपके हाथों का साइज जैसे उन्नीस सेंटीमीटर है, बीस सेंटीमीटर है। Overall it's a very versatile shape, this is a very safe shape. ज़्यादातर लोगों को ईजिली फिट हो जाएगा बिना किसी प्रॉब्लम के, ज़्यादा एडजस्टमेंट टाइप नहीं होना चाहिए। अब बिल्ड क्वालिटी की बात करते हैं, जो जनरली चाइनीज़ mouse जो होते हैं हमारे, जैसे डामोशाक वगैरह हो गए, उनकी अगर बात करें तो यहाँ पे जनरली प्रॉब्लम क्या रहती है कि आपका क्यूसी सबसे बेस्ट नहीं रहता, यानी क्वालिटी कंट्रोल सबसे बेस्ट नहीं रहता। कभी आपका सरफेस लूज होता है, कभी रैटलिंग कुछ होता है, कभी स्विचेस ख़राब होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे जो ये वाला वर्जन है, this is build nicely, fit and finish है वो जनरली अच्छी है। मतलब ऐसा नहीं कि अगर आप यहाँ से ज़ोर से प्रेस कर देंगे तो कोई बटन वगैरह क्लिक हो जाएगा, साइड बटन्स वगैरह, जैसे कुछ इवन महंगे mouse में हो जाता है। लाइक कूलर मास्टर बहुत फेमस है अपने एम एम सेवन इलेवन के लिए, जहाँ पे अगर आप साइड पे ज़ोर से प्रेस करते थे तो एक्चुअली लेफ्ट क्लिक प्रेस हो जाता था। सरफेस टेक्सचर वगैरह की बात करो, एक जी प्रो को जब आप छूते तो डेफिनेटली आपको फील होता है कि हाँ this is a more expensive, आप कह सकते हैं मोर प्रीमियम mouse, या फिर जहाँ पे ज़्यादा आर एन डी की गई है सरफेस के लिए। यहाँ पे वो क्वालिटी फील नहीं आती, जैसे लामजू की सरफेस फील बहुत अच्छी होती है, वैसा कुछ यहाँ पे नहीं है। कोई कोटिंग बहुत ही स्पेशल नहीं की गई, लेकिन let me tell you the grip is great. आपके हाथों में फिसलेगा नहीं। मेरे ड्राई हाथों में भी ये ऑलमोस्ट चिपक ही गया था, और गीले हाथों में भी ये इजीली चिपक जाता है। मान लीजिए आपके हाथ स्वेटी वगैरह है तो actually functioning wise surface grip वगैरह में मुझे कोई इशू नहीं है यहाँ पे। लेकिन एक चीज़ ज़रूर कहूँगा, for example this bottom plate, this looks cheap. यहाँ पे बहुत ही बेसिक किस्म का प्लास्टिक यूज़ किया गया है, बहुत ही चीप किस्म का प्लास्टिक यूज़ किया है, but I don't mind because मुझे एक्चुअली फीट वगैरह से मतलब है, मुझे ऊपर वाले हिस्से से ज़्यादा मतलब है। This is more than this is fine. वो लामजू जैसा कुछ है ना फैंसी करने की नहीं कोशिश की, जो मुझे अच्छा लगता है। सो परफॉर्मेंस की अगर हम लोग जल्दी से बात करें तो मैं इतना कहना चाहता हूँ, मुझे परफॉर्मेंस से कोई इशू नहीं हुआ। 3395 Sensor में जनरली कोई इशू नहीं रहता, ऑब्वियसली फ्लैगशिप सेंसर है। जो मेन डिफरेंस आने वाला है वो है लेटेंसी का। अब जो मेरे पास जो वर्जन है this is the MOBA version, यानी सबसे जो बेस्ट वाला वर्जन आप कह सकते हैं इस mouse का। यहाँ पे ऑब्वियसली थोड़ी परफॉर्मेंस बेटर है, जो क्लिक लेटेंसी वगैरह है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, लाइक 1.5 मिली सेकंड, 3 मिली सेकंड्स के आसपास की है। जो इसका सस्ता वाला वर्जन है, यानी जो f1s वाला वर्जन है, उसमें क्लिक लेटेंसी मुझे नहीं पता because उसका जो माइक्रो कंट्रोलर थोड़ा सा अलग है, लेकिन सबसे ख़राब भी परफॉर्म करेगा ना तो 5 मिली सेकंड या 6 मिली सेकंड तक का होगा, जो सच बताऊँ तो काफ़ी है। आप अनलेस लाइक है ना एक सुपर ह्यूमन है, आपको फ़र्क नहीं पता चलने वाला। This will be more than fine. लेकिन अगर आपको समरी चाहिए, परफॉर्मेंस से इस mouse पे कोई कमी नहीं है, पोलिंग रेट वगैरह स्टेबिलिटी भी जनरली अच्छी ही रहती है। एंड जो f1s है वो एक्चुअली टू के पोलिंग रेट भी सपोर्ट करता है, लेकिन उसके लिए आपको डोंगल जो है अलग से खरीदना पड़ेगा, which is difficult to find. So battery life का इसके बारे में बात करता हूँ कि जो मोबा वाला वर्जन है जिसमें सबसे बड़ी बैटरी है, वो उसकी बैटरी लाइफ कमाल की है। मतलब मुझे लगता है मैं इसको ऑलमोस्ट एक हफ्ते से ज़्यादा इसको चार्ज नहीं किया अभी तक, एंड अभी तक चल रहा है बिना किसी प्रॉब्लम के। एंड जो दूसरा वाला वर्जन भी है उसको भी है ना आप इजीली तीस चालीस घंटे यूज़ कर सकते हो, जो सस्ता एफ वन वाला वर्जन है, f1s वाला, एंड उसमें भी आपको कोई इशू नहीं होना चाहिए। सबसे बेस्ट नहीं है, तीस घंटे is like less than average मैं कहूँगा, लेकिन कहीं ना कहीं तो आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना ही पड़ेगा। अब यहाँ पे मैं एक सब्जेक्टिव बात करने वाला हूँ। मेरे ख्याल से ना इस mouse का ना डिज़ाइन आगे से ना थोड़ा सा मुझे और लगता है। लेट्स से जैसे ये वाला mouse है, दिस लुक शार्प, ये थोड़ा सा ऐसा लगता है जैसे कुछ पिघल रहा है आगे से, जिस तरीके से आप, दिस इज़ वेरी कंफर्टेबल, मतलब अगर आपका हाथ अगर आप रखते हैं बहुत ही कंफर्टेबल तरीके से आप इसको अपने फिंगर प्लेस मतलब फिंगर्स प्लेस कर सकते हैं। लेकिन दिखने में थोड़ा सा ऐसा लगता है कि थोड़ा कुछ ज़्यादा ही कर्वी है, थोड़ा सा जैसे कटआउट है। I know ये सब्जेक्टिव चीज़ है, ये मैटर नहीं करता, लेकिन थोड़ा सा स्टाइल के मामले में थोड़ी सी मुझे लगता है कि और इम्प्रूवमेंट की जा सकती है। Okay, let's talk about the switches. जो स्विचेस हैं एटलीस्ट द मोबा वर्जन, उसमें स्विचेस अच्छे आते हैं। जो बेसिक f1s है उसमें कायल के आपको स्विचेस मिलने वाले हैं, जो एक्चुअली मैंने किसी दूसरे mouse में यूज़ किए हैं and those feel nice. Switch की प्लेसमेंट वगैरह की बात करें, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। जो यहाँ पे साइड स्विचेस है, ये एक अच्छी बात यह है कि बहुत ज़्यादा पतले हैं, उसकी वजह से क्या होता है ना कि एक्सीडेंटल क्लिक्स होने के चांसेस बहुत कम है। एंड बिकॉज इसी तरीके से ऊपर प्लेस्ड है, आप चाहे अंगूठा ऐसे भी रखते हैं तो भी आपके है ना हाथों पे ये आने के चांस कम होते हैं, मतलब आपके अंगूठे के नीचे आने के चांस कम होता है। जैसे लामजू में हो रहा था कि मैं बार बार है ना एक्सीडेंटली ये अपना बैक बटन प्रेस कर रहा था, यहाँ पे आपको वैसा इशू नहीं होना चाहिए। आप चाहे थोड़ा टाइट ग्रिप करें, थोड़ा आपका अंगूठा मोटा भी हो, आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे क्लियरेंस ईजिली मिल जाती है। अगर हम लोग वेट वगैरह की बात करें, ये जो एफ वन सीरीज़ है ये शुरू होता है 49 ग्राम से। एंड अगर आप एक वेट फ्रीक है, मतलब आपको हल्के mouse पसंद है, तो मुझे नहीं लगता इससे आपको बेटर डील मिलने वाली है, बिकॉज ये ओवरऑल एक तरीके से आप यहाँ पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहे। आपको स्विचेस अच्छी क्वालिटी के मिल रहे हैं, आपको परफॉर्मेंस सेंसर की अच्छी परफॉर्मेंस मिल रही है, आपको जो wireless कनेक्शन मिल रहा है उसकी परफॉर्मेंस अच्छी है बिना किसी लैग वगैरह की। You also getting U S B C for example, हाँ माइक्रो यू एस बी। आप जो गैम्बल खेल रहे हैं प्राइस के साथ वो है क्वालिटी कंट्रोल। कोई गारंटी नहीं कि आपको कौन सी किस क्वालिटी का mouse मिलेगा, लेकिन जनरली जो अभी तक मैंने रिव्यूज़ पढ़े हैं vgn के जितने भी mouse है ना उनकी क्वालिटी अच्छी रही है। डामो शार्क के कई बार कंप्लेंट्स है with the quality, with the switch, with the plastic. For example easily ये जो स्विच की फील, स्विच का फील है ना, इससे बहुत ज़्यादा बेटर है। This is I would say even better than the Lamzu Atlantis mini जो मैंने थोड़े दिन पहले ट्राई किया था, जो दस हज़ार रुपये का mouse है। ये उससे सस्ता है, इनफैक्ट उससे थ्री टाइम सस्ता है, आप कह सकते हो ऑलमोस्ट थ्री टाइम सस्ता है अगर हम लोग f1s की बात करें। एंड इसकी इसका शेप, इसकी बिल्ड क्वालिटी मुझे उसके मुकाबले ज़्यादा अच्छी लगी, स्क्रॉल व्हील इसका ज़्यादा मुझे अच्छा लगा। तो जैसे मैंने वीडियो के टाइटल में लिखा था कि probably the best gaming mouse deal that you can find right now, and वो सच है, एटलीस्ट मेरे ओपिनियन में सच है। बहुत ज़्यादा आपको पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है आजकल अच्छी परफॉर्मेंस के लिए, अच्छी क्वालिटी की शेप के लिए, अच्छी mouse के लिए। अगर आप हज़ार दो हज़ार रुपये का mouse यूज़ कर रहे हैं, आपको कुछ अच्छा बड़ा जंप चाहिए परफॉर्मेंस वगैरह के मामले में, वेट वगैरह के मामले में, थोड़ा सा सेव करो, चार पाँच हज़ार थोड़े से बचाओ and something buy something like this VGN वगैरह एंड ये सब। आई गारंटी you आप डिसअपॉइंट नहीं होने वाले हैं। सो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगी if you want to check it out. I hope Neo Macro या फिर दूसरी जो कंपनीज हैं वो जल्दी इसका एफ वन प्रो मैक्स या फिर जो मोबा वाला वर्जन है वो लाएँ। अगर वो नहीं भी मिलता, F one S version is excellent, उससे भी, उसको भी आप इजीली बाय कर सकते हैं। तो thank you guys for watching this video. अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज़ ज़रूर मुझे पूछना। एंड जल्दी डामोशार्क एम थ्री एस एंड जो एम थ्री है उसका रिव्यू आने वाला है। तो मैं मिलूंगा आपको अगली बार, टिल then bye.